So welcome to the Indian Advance Studies. आज के हम इस वीडियो में देखने वाले हैं UGC NET 2023 का आप Registration प्रोसेस कहाँ से कंप्लीट कर सकते हैं। आपको पता चलेगा आपके प्रोग्राम्स के बारे में, आपके सारे स्कोर कार्ड कितना वैलिड होगा तो अप्लाई कर सकते हैं। सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर डिस्कस होने वाली है step by step. Okay, so make sure करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि एक स्पेशल चैनल बनाया गया है। ओके, तो हम यहाँ पर हर एक चीज़ें देखने वाले हैं। University Grant Commission National Eligibility Test is conducted by National Testing Agency. हर साल बच्चे यहाँ पर क्वालिफाइड होते हैं, एलिजिबल जो भी बच्चे होते हैं वो बच्चे यहाँ पर अप्लाई करते हैं। ठीक है, तो उन बच्चों को यहाँ पर सारी प्रोसेस कंप्लीट करनी पड़ेगी। जो भी सारे प्रोसेस यहाँ पर इन अथॉरिटी के थ्रू यहाँ पर उन्होंने सारी Eligibility सेट की है, सारी Dates, सारी हर एक चीज़ें सेट की गई है, वो आप देखेंगे, फिर वो सारे प्रोसेस कंप्लीट करेंगे। ठीक है, आपके exam का नाम UGC NET है, फुल फॉर्म है University Grant Commission National Test Eligibility Test. Okay, ये टाइप जो है पीजी टाइप का है और नेशनल लेवल का exam होता है। JRF in Indian University and colleges. National Testing Agency conducting body है। ऑनलाइन मोड से एप्लीकेशन फॉर्म को रिलीज़ कर दिया जाए और डिपेंड करता है सिचुएशन पे, ऑफलाइन हो या फिर ऑनलाइन होगा आपका exam. ओके, exam डेट के बारे में बात करना चाहता हूँ। exam डेट में यहाँ पर क्या बोला गया है कि आप कहाँ से किस तरह से सारी चीज़ें, तो ड्यूरेशंस वगैरह देख सकते हैं, हर एक चीज़ यहाँ पर आपको बताया गया है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, ठीक है, ओके, सो लेट्स डिस्कस आगे का प्रोसेस यहाँ पर क्या है। इंपॉर्टेंट Dates है। इंपॉर्टेंट Dates में आपको पता होना चाहिए इवेंट्स क्या है, ठीक है, आपके आगे का प्रोसेस क्या है, यहाँ पर हर एक चीज़ आपके बारे में पता होना चाहिए, कौन से डेट पे कब क्या अप्लाई करनी है। ठीक है, फिर एप्लीकेशन फॉर्म होता है, वो डेट आपको पता होना चाहिए एप्लीकेशन फॉर्म में। तो एप्लीकेशन फॉर्म में आपको हर एक चीज़ें यहाँ पर पता चलने वाली है। ठीक है, तो कब स्टार्ट करनी है, फिर कहाँ से स्टार्ट करनी है, क्या क्या सारी चीज़ें होनी चाहिए। ठीक है, हर एक चीज़ें के बारे में यहाँ पर आपको पता होना ज़रूरी है। ठीक है, ओके, तो हम यहाँ पर आगे देख, देखने वाले हैं क्या सारी चीज़ें हैं। एप्लीकेशन फॉर्म प्रोसेस के बाद यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी कंप्लीट करनी है। ठीक है, एप्लीकेशन फ़ी जो है जनरल कैटेगरी के लिए अलग होता है, रिजर्व कैटेगरी के लिए अलग अलग यहाँ पर फीस को सेट किया गया है ऑफिशियल अथॉरिटी के थ्रू। आप ऑनलाइन मोड से पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है, यूज़ कर सकते हैं यूपीआई वगैरह। उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म करेक्शन रिलीज़ की जाती है जो ऑनलाइन मोड से कंडक्ट किया गया है ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू ओनली यहाँ पर, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। If a candidate want to make change and edit their the application form they can do so online website के थ्रू आप कर सकते हैं चेंज वगैरह जो भी करनी है, फैसिलिटीज़ आपको मिल जाएगा। फिर Eligibility क्राइटेरिया की बात करने वाले हैं। Eligibility क्राइटेरिया में यहाँ पर क्या होता है, एप्लीकेशन फॉर्म करेक्शन में क्या होगा, जो वही कुछ चीज़ें चेंजेस होंगे जो थोड़े मोड़े ही होंगे, हर हर एक चीज़ें चेंजेस नहीं होते मतलब, ठीक है। तो आपको फैसिलिटीज़ ये मिलती है जब एप्लीकेशन फॉर्म आपका हो जाए फिल करके, तो फिर एप्लीकेशन फॉर्म को रिलीज़ किया जाता है। एप्लीकेशन फॉर्म करेक्शंस को रिलीज़ किया जाता है ताकि आप सही कर सकें उस चीज़ को जो भी गलती हुई आपसे। ठीक है, अब बात करते हैं Eligibility क्राइटेरिया के। जिस Eligibility क्राइटेरिया में होता है क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन क्या होने चाहिए, तो अप्लाई कर सकते हैं। मास्टर डिग्री अगर आपने कंप्लीट किया तो अप्लाई कर सकते हैं। एज कितना होना चाहिए, ठीक है, एज, मार्क्स, अपेयरिंग सब बताएगा। तो एज आपका थर्टी वन ईयर से ज़्यादा रहेगा तो अप्लाई नहीं कर सकते, उससे कम होना चाहिए अप्लाई करने के लिए। और रिजर्व कैटेगरी वाले को यहाँ पर फाइव परसेंट और मिलता है, फाइव पाँच साल और मिलता है। अगर थर्टी वन ईयर तो थर्टी सिक्स तक का एज रहेगा तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो थर्टी सिक्स से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए बस, ठीक है। मैक्सिमम मार्क्स जो है fifty five percent marks score जिन बच्चों ने कंप्लीट किया वो बच्चे यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फिफ्टी परसेंट यहाँ पर O B C S C S T के लिए यहाँ पर है। फाइनल ईयर वाले भी यहाँ पर बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। मोड ऑनलाइन मोड से अप्लाई कर सकते हैं। ड्यूरेशन तीन घंटे के लिए, language English, Hindi, no papers of paper जो भी है, दो पेपर दो पेपर होंगे, number of paper two papers होंगे, क्वेश्चन टाइप्स एमसीक्यू टाइप्स रहेगा, वन फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे, two marks would be allotted of for every correct answer पे, no negative marking scheme for the syllabus. Syllabus यहाँ पर आप देख सकते हैं, Syllabus अलग अलग, there is no common syllabus. Okay, so kind syllabus बहुत हेल्पफुल रहता है हर एक बच्चों के लिए अच्छे मार्क्स सिक्योर करने में, तो Syllabus को ज़रूर देखना चाहिए हर एक बच्चों को, exam Pattern, Syllabus, ठीक है। फिर Preparation Tips, तो Preparation Tips में यहाँ पर क्या होता है कि आपको पता ज़रूर होना चाहिए Preparation Tips में आपको करना क्या है, ठीक है। तो सिंपली आपको यहाँ पर देखना होता है हर एक चीज़ है, तो यहाँ पर Preparation Tips के बारे में आपको सब कुछ पता होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि टाइम आपके पास ज़्यादा नहीं रहता है, थोड़ा ही टाइम रहेगा, ठीक है। Be confidence in yourself, ठीक है। अभी कौन कौन सा आप बुक प्रेफर करेंगे, आपने कभी सोचा है कि आप बुक वगैरह सब सारी चीज़ें आपको बारे में पता होना चाहिए। तो बुक्स में क्या होता है कि यहाँ पर ऑथर का नाम आपको पता होना चाहिए, क्योंकि बेस्ट सोर्स होता है books which is you high marks लाने में, अच्छा मार्क्स मतलब लाने में आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, काफ़ी मददगार रहेगा। तो आप जो है बुक प्रेफर कर सकते हैं यहाँ से, उस ऑथर का नाम भी देख सकते हैं कौन से बुक प्रेफर करें आप अच्छा मार्क्स लाने के लिए। ओके, अब इजीली है, कहीं भी अवेलेबल है, मिल जाएगा। एडमिट कार्ड के बारे में डिस्कस करते हैं। Only those candidates get admit card जहाँ पर वो चाहते हैं उसको आप, जिन बच्चों ने एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया उन बच्चों को एडमिट कार्ड मिल जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया, उसका पेमेंट वगैरह सब ऑनलाइन मोड से कंप्लीट कर दिया, उन बच्चों का एडमिट कार्ड आपको ऑनलाइन ऑफिशियल मोड से मिल जाएगा। और आंसर की का भी ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू आपको नोटिफाई मिल जाएगा, वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, आंसर की को चेक कर सकते हैं। सो रिजल्ट, रिजल्ट क्या है, रिजल्ट ऑफिशियल वेबसाइट पे आपकी डिक्लेयर कर दी जाएगी, वहाँ पर आप रिजल्ट को चेक कर सकते हैं जिन बच्चों ने exam दे दिया है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर कट ऑफ में क्या होता है, कट ऑफ सिंपली क्या होता है कि हर एक कैटेगरी वाइज अलग अलग कैटेगरी को अलग अलग यहाँ पर मार्क्स मार्क्स सेट किया रहता है, जो ऑफिशियली सेट किया रहता है। तो मिनिमम मार्क्स क्या रहता है, जो भी सेट किया रहता है ऑफिशियली के थ्रू यहाँ पर सेट किया रहता है। सो सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि who pass the exam would be selected for positions of assistant professor and JRF के लिए। वो बच्चे यहाँ पे आगे प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं और उन बच्चों का मतलब टॉप लिस्ट में या फिर टॉप सिक्स परसेंट में जो भी है आ, अच्छे परफॉर्म करते हैं तो वो बच्चे जल्दी सेलेक्ट हो पाते हैं, ठीक है। तो ये बच्चे काफ़ी अच्छे परफॉर्म करेंगे, इसके लिए जल्दी सेलेक्ट हो जाएंगे। तो ये सारी प्रोसेस थी, इनमें से किसी भी प्रोसेस में अगर आपको डाउट हो रहा है डेफिनेटली आप कमेंट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर चेक कीजिए, लिंक मिल जाएगा। Thank you so much for watching my video.